अच्छा मम्मी क्या करती हैं और कितने साल से पानी बेच रहे हो और नहीं करता है दुबाकी बच्छों को देखते हो पड़ते हुए तो करता है पर घर में पाइसा नहीं है हम जाएंगो पानी बेच के कमा लेते हैं पहले नमस्कार मेरा नाम भैकुमार है और आप अब जनता बोलेगी देख रहे हैं पटना के गांधी मैदान में हैं और बैठे हुए थे हम लोग इसी बिंच पे तब एक बच्छा जा रहा था यहीं वह लरका है और इसके माथे पे-वह दबा था दिखाइए पानी बोवटल तो इसने मेरे पास आया तो तो मैंने इसके मुह पे देखा तो एज बहुत कम है और इस सुम्र में कुछ करना पर रहा है यानि कमाना पर रहा है मैंने सोचा इन चीजों को आपको दिखाना चाहिए आला कि मैं पानी मेरे पास था इसके बावजूद में एक पोटल खरीद लूँगा उससे आधा एविलीटी मेरी नहीं है कि इसके पढ़ाने के खर्च उठा सकूं मेरे पास तो पढ़ा सकती है क्या नाम है तुम्हारा अन मुम्मी हाँ तीनी लोगों हुआ घर ममी क्या करती है मतलब बचपन में इसके पिता जी गुजर गया है और सम hen और कमाने वाला कोई नहीं है बेहन हैं तुमसे बड़ी है कि छोटी बड़ी है कि समय सकते हैं कितने संघर्स होता है कमाना और कहीं नहीं तो कहीं गरीवी पानी कितना रूपिया रोज पानी बेच के कमा लेते हैं 300-400 फायदा हो जाथ है कब सुबह सोने निकलते हो तुम घर से ऐसे तुमहें भर में रात को फिर कितना बेदось हो नौ बजे रात को नौ बजे यानि तेरा घंट लगतार काम करते हो बीच में ब्रेक लेते हो या लगतार बेचते रहते हो कभी कभी बैट जाते हो जैसे कि मैंने इसको बैठा लिया है तो बैठा हुआ वाकी यह पूरा बेचेगा और दिन भर में 300 से 400 कमाता है यानि कि अगर और पढ़ने ऊड़ने का मन नहीं करता दो बाखी बच्चों को देखते हो पढ़ते हुए तो करता है पर घर में पाइसा नहीं है हम जाएंगो पढ़ने ते को इन पिआप देगा पढ़ने जा गए तो फिर घर नहीं चल पाये तुमारे इस वुजह से काम कर रहे है उम्र क पानी बेच रहा पहले बैलून बेचते तो उसमें ज्यादा नहीं होता था क्या कि पानी बेचने को तुमको कौन सीखा है अब देखिए 12 साल उम्र है और घर में कमाने वाला कोई नहीं है और कमाने वाला कोई नहीं है अब मुझे नहीं पता कितना सचाही है इसकी बातों में लेकि निकायरान नहीं मिलता है बारह हजार क्यास पास मंतली का कमा लेता है पानी बेच करके अला कि मजबूरी है इस लड़के की और दिखाने का मेरा मकसद यहीं था कि मजबूरी में जो छोटे छोटे बच्चे हैं अच्छा है कि इसके पास साधन नहीं है कमाने का कोशिस कर रहा है बहुत सारे बच्चे बेवज़ा भीख मांगने का काम करते हैं जिनको मंगवाया बच्चो को भीख मागवाया जाता है और मजबूरी है इस तरह कि बच्चो को सरकार को तो सचना चाहिए इनके परिवार के खर्च सरकार उठास पढ़ाइए नहीं कर रहा है अको बढ़ने बच्चों की स्थिति के बारे में कुछ कहने की जरूरत है नहीं बाकी तमाम लोगों को पता है अलाकि आप सब की राय है यह सब की अपनी राय जो है जरूर लिखेगा इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर किजिएगा और ऐसे बच्चों से आखरी में कफिल कि ऐसे बच्चे अगर तो को सके तो इन बच्चों से समान खरिदने का प्रयास किजिएगा तोकि आप एक समान खरिता है जिस बच्चे का घर पड़िवार चलता है इसलिए वीडियो में इतना ही मिलते हैं कई और किसे और वीडियो में तब तक के लिए जय हैं